नमस्ते दोस्तों, MUMMY KITCHEN में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम अपने किचन में मेथी बनाने जा रहे हैं। तो इसका रेसिपी हम आप लोगों को आगे बताते हैं। तो देखिए, पहले यहाँ हमने चावल को अच्छे से धो करके इसे सुखा लिए थे। अब इस चावल को हम भूंज लेंगे अच्छे से। अच्छे से मतलब हल्का लाल होने तक भूंजेंगे इसे। उसके बाद हम इसमें इसको अलग बर्तन में पलट लेंगे। ठंडे के मौसम में बहुत ही गर्मी रखता है दोस्तों, मेथी खाना चाहिए ठंडे के मौसम में। तब यहाँ हम तीसी लिए थे आधा के जी, इसमें तीसी का मात्रा थोड़ा ज़्यादा रखिए। तो इस तीसी को भी हम भूनेंगे। जब तीसी फुटफुटाने लगेगा तो इसे हम निकाल लेंगे, नहीं तो ज़्यादा भूनने पर ये जल भी जाएगा। तो चलिए अब यहाँ हम बजरा भूंज रहे हैं। तो बजरे को हम भी भूंजेंगे। अब देखिए ये भी भूंज करके ये फूटने लगा है। तो अब इसे भी हम दूसरे बर्तन में पलट लेंगे। तो अब यहाँ हम बादाम भूंजेंगे। बादाम उसमें हम डालेंगे तो अच्छा लगता है। तो इस बादाम भी भुना गया है, इसे भी हम दूसरे बर्तन में पलट लेते हैं। तो अब यहाँ हम मेथी लेंगे। मेथी 25 ग्राम मेथी है दोस्तों, इसको हम इसे भी भून करके दूसरे बर्तन में पलट लेंगे। अभी सारा को हम मिक्सर जार में पीसेंगे। मेथी डालने से भी इसका गर्मी अच्छा गर्मी देता है। तो चलिए देखें, यहाँ हम सारा चीज़ भून लिए हैं। तो अब इसे हम इस सबको हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। यहाँ आधा के जी तीसी है, एक के जी बजरा का आटा है, आधा के जी चावल है और हम बादाम तो ऊपर से डालेंगे और इसमें 25 ग्राम मेथी है। तो सभी को हम भून पीसेंगे मिक्सर जार में। तो चलिए अब हम पीसते हैं। तो यहाँ अब हमने बादाम जो भूंजे थे, इस बादाम को हम ठंडा होने के बाद इसका हम छिलका निकालेंगे। तो देखिए इसे हम हाथ से ही इस तरह से करके हम सारा छिलका निकाल देंगे बादाम को, और बादाम हमारा भी दो दो टुकड़ा हो जाएगा। तो देखिए इसे सारा अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो देखिए यहाँ हमने साफ़ करके इस छिलके को हटा दिए हैं। तो देखिए अब यहाँ हम चावल को पीस लेंगे अच्छे से। इसे थोड़ा दरदरा ही पीसना है। इसी तरह से पीस करके इसे दूसरे बाउल में पलट लेना है। तो चलिए अब इसी तरह हम सारा चीज़ को पीसेंगे। तो अब हम यहाँ बजरा लिए हैं, बजरा को भी अब हम इसमें डाल करके पीसेंगे और इसे भी थोड़ा ज़्यादा महीन नहीं पीसना है दोस्तों। इसी में अब हम मेथी को भी डाल देंगे, क्योंकि मेथी कम है तो कम मेथी बड़ा जार में नहीं अच्छा से पीस पाएगा, तो इसीलिए हम इसी में डाल दिए हैं। अभी सबको पीस के हम इसमें चावल वाला ही आटा में डाल दिए हैं। तो चलिए अब यहाँ हम तीसी पीसेंगे।
तो तीसी के थोड़ा ज़्यादा पीसिएगा जो दोस्तों, जितना पीसिएगा उसमें से तेल जब निकल लगेगा, देखिए इस तरह के हो जाएगा तो आप इसमें डालिएगा। तो चलिए अब इधर हम बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हमने कढ़ाई में पानी को डाल दिए हैं। ये पानी आप जितना आटा गूँथने के लिए लेते हैं उससे डबल लेना है और इसमें गुड़ डाल देना है। आप गुड़ फोड़ करके भी डाल सकते हैं, इसी तरह भी डाले, डाल सकते हैं। तो हम इसी तरह डाले हैं। अब इधर हम इस सबको अच्छे से हाथों से मिला लेंगे। तो देखिए कितने हम मिला लिए हैं इधर। अब उधर गुड़ भी खौलने लगेगा। तो देखिए गुड़ इधर खौलने लगा है। तो इसमें अब हम हल्दी डालेंगे, हल्दी पाउडर एक चम्मच डालेंगे और इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे छोटा कटोरी से आधा कटोरी। और इसमें हम घी, तेल के बरोबर ही घी हम डालेंगे। जितना तेल डाले हैं उतना ही हम घी डालेंगे। तो देखिए इधर दोनों चीज़ हम डाल दिए हैं, हल्दी डाल दिए हैं। अब इस सबको हम अच्छे से एकदम खौलाएँगे कि पूरा इसका गाज हट जाए, तब तक हम बहुत अच्छे से इसे खौलाएँगे। तो देखिए अब खौल रहा है, अभी गाज तो नहीं हटा है। तो इसके, इसको हटाने के लिए हमको उतना ही देरी खौलाना है जब तक कि गाज ना हटे। तो देखिए इधर गाज हट गया था। तो अब हम इसे, इस वाला जो सब पीस करके रखे थे उसमें हम इसको डाल दिए हैं। देखिए इतना गीला टाइप के बना है क्योंकि ये सारा पानी सोख लेगा। और इसे हम ठंडा होने के लिए एक से दो घंटे छोड़ देंगे। इसे गीला कर देना है। तो देखिए भाप, इसमें से भाप निकल रहा है, इसे अच्छा से नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो चलिए इसे हम एक से दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए अब इसे हम छोड़ देंगे। उसके बाद जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे बनाना शुरू करेंगे। तब तक इसे हम ठंडा होने देते हैं। तो देखिए इसी तरह इतना ही गीला रखना है। जब ठंडा हो जाएगा अच्छे से तो देखिए इधर हम ठंडा हो गया है अच्छे से एकदम। तो इसमें हम जो बादाम भूंज करके रखे थे तो उसको अब इसमें हम डाल दिए हैं। अब इस सबको हम अच्छे से हाथों से मिला लेंगे सारा बादाम को। और उसके बाद देखिए इसी तरह से इसे गोल गोल बना लेना है और इसी तरह सारा बना करके रख लेना है। ठंडे में बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों, इसे ठंडा में खाना चाहिए। आप लोग भी इसे एक बार बना करके ट्राई कीजिए। जी कहाँ कौन कौन बनाता है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। Thank you.